एरपोर्ट बंद, बंदरगाह सूने, ट्रेने रद, गाउं के गाउं करवाए खली, स्कूलों के छुटी घरों में दुपके लोग, बंगाल से बिहार तक दहशत, सावधान आ गया दाना, अब इन राज्यों में हाई अलर्ड, देखिए मौसम पर सबसे बड़ी अपडेट पर सबसे बड़ी अपडेट आप देख पा रहे हैं पत्रका टीवे पर, चक्रवाती तूफान, दाना का सरदेश के कई हिस्सों में नजर आ रहा है, पशिम बंगाल, ओडिशा, जार्खन समेत, आसपास के राज्यों में भारी बारिश का अलर्ड जारी कर दिया गया है, ब अपने शेत्रिदिकार से गुजरने वाली 170 से अधिक एक्सप्रेस और अन्य ट्रेनों को रत कर दिया है, आपको ये भी बता दें कि दिल्ली NCR में आज मोसम सामाने रहेगा, वहीं ओडिशा की बात करें तो वहाँ पर तट्टिये इलाकों में भारी बारिश का दौर जारी है कि यहां जो हवा के रफतार होगी वो लगबग 120 किलोमेटर प्रति घंटे तक हो सकती है, बंगाल की खाड़ी के ऊपर बना चकरवाती तूफान दाना पिछले 6 घंटे के दोरान 12 किलोमेटर प्रति घंटे के रफतार से उत्तर और उत्तर परश्रिम की और बढ़ा है, त बंग 30-40 किलोमेटर प्रति घंटे के रफतार से तो हवा चलने के साथ मध्यम से तेज बारिश होने के आसार भी साफ तोर पर नज़र आ रहे है, पश्रिम मंगाल के कई जूरों में सुभे से ही मध्यम से भारी तिवरता की बारिश हुई है, चक्रवाती तूफान दाना का सर राज्य में साफ तोर पर नज़र आ रहा है, उत्तर पश्रिम मंगाल की खाड़ी में 90-100 किलोमेटर प्रति घंटे के रफतार से तूफानी हमाय दर्च की जा रही है, जो की बढ़कर 110 किलोमेटर प्रति घंटे तक में हो सकती है, तो ऐसे में आप सामधान रहे है, लगा का की साथ में हो आप किसाथ कर बाश्य कर शचरूरू